स्वागत है आपका दोस्तों GOV News में। भारत सरकार में गृह मंत्री का पद संभालने के बाद भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष अमित शाह एक्शन में आ गए हैं। अमित शाह ने अपने मंत्रालय में वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक बुलाई है, जिसमें जम्मू कश्मीर के एजेंडे पर विस्तार से बात होगी। बैठक में जो संकेत निकाले जा रहे हैं उसमें से साफ हो जाता है कि अमित शाह घाटी में पूर्व गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल का एजेंडा लागू कर सकते हैं। अमित शाह ने मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक बुलाई है, जो तमाम एजेंसियों के लोग वहां पर पहुंचे हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, आईबी के चीफ, गृह सचिव समेत कई अन्य अफसर अमित शाह के साथ बैठक में मौजूद हैं। इस दौरान सुरक्षा एजेंसियों में अमित शाह के घाटी में आतंकवादियों को निपटने का एक नया सुझाव दिया है। एजेंसियों की ओर में कहा गया है कि इसी साल उन्होंने घाटी में 101 आतंकियों को मौत के घाट उतार दिया है, जो हर महीने लगभग 20 का एवरेज है। इसके साथ ही अब एक नए टॉप 10 की लिस्ट जारी कर चुकी है, जिसके बारे में नए गृह मंत्री को सूचना दे दी गई है। इस लिस्ट में रियाज नाइक को ओसामा का नाम भी शामिल है। न सिर्फ आतंकवादियों की हिट लिस्ट पर बैठक में चर्चा हुई है, बल्कि 1 जुलाई से शुरू होने वाली अमरनाथ यात्रा की सुरक्षा को लेकर भी विस्तार रणनीति बनाई गई है। अमित शाह ने जब गृह मंत्रालय का पदभार संभाला है, तभी से एक बार फिर से अनुच्छेद 370 और 35 ए का मुद्दा चर्चा में आ गया है। बतौर भाजपा अध्यक्ष अमित शाह लगातार इन दोनों मुद्दे पर आक्रामक रुख अपनाते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि अमित शाह इस एजेंडे पर सरदार वल्लभ भाई पटेल को आगे बढ़ना चाहते हैं। 35 ए का मुद्दा अभी सुप्रीम कोर्ट में है। ऐसे में सरकार की ओर से स्पष्ट किया जा रहा है कि वह पहले सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार करेगी, तभी अपनी बात आगे बढ़ेगी। ऐसे में अब हर किसी की नजर अमित शाह के गृह मंत्री बनने के बाद सरकार इस ओर किस तरीके के आगे बढ़ेगी, इस पर नजर टिकी हुई है। जी हाँ दोस्तों, इसी तरीके के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी बटन को जरूर से दबा दे और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर भी कर दें।